Sar Sangrah के टुडेज करंट न्यूज प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत। आज के टॉपिक में बात करेंगे स्वदेशी हल्के टैंक zorawar का अनावरण किया गया। जानते हैं चर्चा में क्यों। भारत द्वारा स्वदेशी हल्के टैंक zorawar का अनावरण किया गया। जनरल जोरावर सिंह के नाम पर इस टैंक का नाम रखा गया है। इसे डीआरडीओ और लार्सन एंड टुब्रो द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया गया था। जानते हैं इसके मुख्य उद्देश्य क्या है। zorawar tank का अनावरण करने का मुख्य उद्देश्य उच्च ऊंचाई वाले वातावरण में सैन्य क्षमता को बढ़ाना है। जानते हैं इसके प्रमुख बिंदु के बारे में। इस स्वदेशी हल्के टैंक zorawar को भारत चीन सीमा यानी एलएसी पर तैनात करने की योजना है। इस टैंक में 105 मिमी राइफल वाली तोप और कंपोजिट मॉड्यूल कवच सहित अन्य उच्च हथियार और सुरक्षा प्रणालियां हैं। इस टैंक में इलेक्ट्रो ऑप्टिकल कैमरे और एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है। यह रिमोट कंट्रोल वेपन सिस्टम यानी आरसीडब्ल्यूएस जैसे उन्नत प्रणालियों को एकीकृत करता है। इस टैंक को लद्दाख, सिक्किम या कश्मीर में संभावित तैनाती से पहले व्यापक परीक्षणों के लिए तैयार किया गया है। भारतीय सेना के पास 4500 टैंक और 538 लड़ाकू विमान। जानते हैं zorawar tank की विशेषता के बारे में। इस टैंक का वजन अधिकतम 25 टन है, जिससे इसे हवाई मार्ग से ले जा जाया जा सकता है। यह टैंक अधिक ऊंचाई पर भी हमला करने में सक्षम है। zorawar tank को उच्च ऊंचाई वाले क्षेत्रों से लेकर द्वीपीय क्षेत्रों में भी संचालित किया जा सकता है। यह टैंक आधुनिक तकनीक से लैस है, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ड्रोन एकीकरण शामिल है। यह टैंक रिमोट नियंत्रित हथियार प्रणाली यानी आरसीडब्ल्यूएस से सुसज्जित। अगर यह मेरा सेशन आप सभी को अच्छा लगे प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के बीच शेयर करिए। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। खुश रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते।